Goal, nation's leading institute.
Hello dear students, आज हम लोग AITS MAJOR TEST 1 का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सॉल्यूशन करेंगे। चलिए देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चन आया था आपके टेस्ट में। आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन नंबर 51 क्या कह रहा है स्टूडेंट्स 51 में देखते हैं। Ethyl amine reacts with HNO2 to form. कहता है कि इथाइल एमाइन का रिएक्शन HNO2 से कराएँगे तो क्या बनेगा। चलिए देखते हैं। इथाइल एमाइन क्या हुआ स्टूडेंट्स, CH3 CH2 NH2, ये हो गया इथाइल एमाइन। अब आपको रिएक्शन अगर HNO2 से दे या NaNO2 प्लस HCl से दे, ठीक है, तो <coughs> सबसे पहले क्या होगा कि ये डाइजोनियम सॉल्ट बनाएगा, डाइजोनियम आयन यहां कह सकते हो। तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, CH3 CH2 N2 प्लस। और स्टूडेंट्स एलिफेटिक डाइजोनियम सॉल्ट जो होता है वो हाईली अनस्टेबल होता है, और अनस्टेबल होगा तो तुरंत ये बॉन्ड यहां से ब्रेक हो जाएगा। ब्रेक होगा तो इस साइड आया माइनस, तो प्लस माइनस खत्म, N2 बाहर निकलेगा, और N2 बाहर निकला तो बचा क्या स्टूडेंट्स, CH3 CH2 प्लस, और इसको खुद से तुम वाटर से रिएक्ट करा दो तो यहां पे क्या आएगा स्टूडेंट्स, CH3 CH2OH। That means यहां जो मेजर प्रोडक्ट होगा वो अल्कोहल बनेगा। हाउएवर अदर प्रोडक्ट्स भी बनते हैं, बट जो मेन प्रोडक्ट होता है वो यहां पे इथेनॉल। तो देखो ऑप्शन में किसमें दे रखा है, तो थर्ड ऑप्शन देखो C2H5OH। तो करेक्ट आंसर इसका कौन सा होगा स्टूडेंट्स, थर्ड ऑप्शन। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए आगे देखिए आपके पास एक क्वेश्चन दिख रहा है <clears throat> 54। तो अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 54 को। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए एसर्शन और रीजन दिया हुआ है। एसर्शन में क्या कहता है, the bond angle in alcohol is slightly less than tetrahedral angle. पहले इसको समझो स्टूडेंट्स, जैसे अल्कोहल है आर ओ एच, ये अल्कोहल हो गया, ठीक है। इस ऑक्सीजन के पास अगर देखो तो ऑक्सीजन के लास्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं स्टूडेंट्स, 6 इलेक्ट्रॉन। 6 में से 2 बॉन्ड बनाने में खर्च कर दिया तो बाकी का कितना बचा, 4। 4 का मतलब इस ऑक्सीजन के पास 2 लोन पेयर्स है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो 2 lone pair and 2 bond pair, तो 2 प्लस 2 4, मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा स्टूडेंट्स, sp3। अब sp3 का <coughs> sp3 का ज्योमेट्री होता है टेट्राहेड्रल, बॉन्ड एंगल होता है 109 डिग्री 28 मिनट, होता है कि नहीं होता है? लेकिन इसमें दो लोन पेयर्स भी हैं। तो स्टूडेंट अगर दो लोन पेयर रहेगा, देखो टेट्राहेड्रल कैसा होता है, जैसे मीथेन को देखो तुम, एच एच, एक ये प्लेन के पीछे एक ऊपर, इस तरह से होता है। लेकिन अब ये वाला बॉन्ड और ये वाला बॉन्ड समझो कि नहीं है, और उसकी जगह पे क्या है स्टूडेंट्स, लोन पेयर है, तो भी शेप आ जाएगा। और क्योंकि अब बॉन्ड पेयर की जगह ये दो लोन पेयर्स हैं, ध्यान से समझना स्टूडेंट्स, बॉन्ड पेयर की जगह ये दो लोन पेयर्स हैं, पहले ये बॉन्ड पेयर हुआ करते थे, तो बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर से ज्यादा रिपल्सन किसका होगा students, lone pair bond pair का। समझ में आ रहा है बात? पहले यहाँ मान लो जैसे मीथेन का जब केस था, प्योर टेट्राहेड्रल का जब केस था, तो दो लोन पेयर जो हम लोग यहाँ पे लिए हैं, इसके बदले में दो बॉन्ड पेयर था, तो वो दोनों बॉन्ड पेयर इस बॉन्ड पेयर को रिपेल कर रहा था। अब उसकी जगह पे कौन रिपेल करेगा, लोन पेयर, और लोन पेयर का जो रिपल्सन होगा वो बॉन्ड पेयर से ज्यादा होगा। अब स्टूडेंट्स बॉन्ड पेयर जब रिपेल कर रहा था तो 109 डिग्री 28 मिनट था, जैसे मीथेन का केस। अब उसके बदले में यहाँ लोन पेयर रिपेल कर रहा है तो ज्यादा रिपेल किया तो बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट से कम हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? समझ में आ रहा है बात? तो वही तो लिखा है कि bond angle in alcohol is slightly less than tetrahedral angle. ठीक है स्टूडेंट्स, तो एसर्शन हो गया correct, correct. Reason, the alcohols, in alcohols the oxygen of OH group is attached to sp3 hybridized carbon. एक इन जनरल अगर ROH लो, जैसे CH3OH, C2H5OH, जो भी, हाँ तो ठीक है, इन जनरल हम कह सकते हैं कि ऑक्सीजन जो है वो sp3 hybridized carbon से अल्कोहल में जुड़ा हुआ है, तो ये भी स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। लेकिन ये एक्सप्लेनेशन नहीं हुआ स्टूडेंट्स, ये एक्सप्लेनेशन क्यों नहीं हुआ? अरे भाई ये sp3 है, इस कारण से बॉन्ड एंगल थोड़ी ना लेस देन है टेट्राहेड्रल एंगल। sp3 का तो टेट्राहेड्रल ही होता है, क्योंकि लोन पेयर आया स्टूडेंट्स और लोन पेयर बॉन्ड पेयर का रिपल्सन हुआ, ज्यादा रिपल्सन हुआ कंपैरेटिवली, इस कारण से bond angle less than tetrahedral angle है। That means assertion is correct, reason is correct, but reason is not correct explanation of assertion. अब इसको देखो कौन से ऑप्शन में दे रखा है, तो देखो both A and R are true and R is not correct explanation of A, मतलब करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आ गया क्वेश्चन? अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अब बढ़ेंगे आगे हम लोग, और देखो इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों के पास, ये आ गया क्वेश्चन नंबर 57। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए एक 57 क्वेश्चन नंबर को अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं क्या कह रहा है।
तो क्वेश्चन में दिया है टर्शियरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड। तो सबसे पहले क्या करोगे स्टूडेंट, टर्शियरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड का स्ट्रक्चर लिखोगे। कैसे लिखोगे? तो सी टर्शियरी है तो तीन कार्बन से जोड़ो पहले, चलो जोड़ देते हैं इसको तीन कार्बन से। अब टोटल फोर कार्बन हैं तो टर्शियरी ब्यूटाइल हो गया ये ग्रुप। अब बी आर लगा दो, तो ये क्या हो गया स्टूडेंट्स, टर्शियरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड। अब कहता है टर्शियरी ब्रोम, ये butyl bromide reacts with sodium methoxide. ठीक है स्टूडेंट्स, सोडियम मिथॉक्साइड क्या हुआ बेटा, C H three O minus N A plus, ये हो गया सोडियम मिथॉक्साइड। कहता है इसके साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा स्टूडेंट्स, होता क्या है ना, इन जनरल समझो बात को, अगर एक एल्काइल हैलाइड दिया और एक एल्कोक्साइड दिया, एल्काइल हैलाइड और एल्कोक्साइड, इसका जो रिएक्शन होता है ना स्टूडेंट्स, वो विलियमसन सिंथेसिस, ईथर का फॉर्मेशन होता है। लेकिन अगर टर्शियरी हैलाइड हो, ये टर्शियरी हैलाइड है और स्टूडेंट्स ये स्ट्रांग बेस है C S three O minus, तो यहां मैकेनिज्म एस एन टू तो हो नहीं सकता, तो मैकेनिज्म कौन सा होगा स्टूडेंट्स, ई टू। और अगर ई टू मैकेनिज्म कराओगे, ई टू मैकेनिज्म कराओगे तब तो ईथर बनने से रहा, तो यहां से बी आर, ये अल्फा पोजीशन, अब इन तीनों बीटा में से कहीं से एच हटा दो, तो बी आर और एच हटेगा तो क्या आएगा, पाई बॉन्ड। तो क्या बना प्रोडक्ट स्टूडेंट्स, ये टू है, ठीक है ना। तो सी से दो C H three double bond C H two, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसका देखो नंबरिंग नाम कैसे लिखोगे, तो वन टू थ्री, तो टू पे मिथाइल प्रोपीन, ऐसे करके बोल सकते हो। ऑप्शन देखो अब, two methyl propene, that means third option इसका 57 का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे बढ़े, चलिए इसको मिटा दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 60। देखिए क्वेश्चन नंबर 60 में आपसे क्या कह रहा है, chloroform and aniline are easily separated by, मतलब क्लोरोफॉर्म और एनिलीन को आसानी से कैसे सेपरेट करेंगे, और कुछ मेथड्स का नाम दिया है। स्टूडेंट्स अगर हम इसका बात करें क्लोरोफॉर्म और एनिलीन के बॉइलिंग पॉइंट का, तो इसका 334 केल्विन होता है, और एनिलीन का अगर बात करेंगे तो 457 केल्विन होता है। होता क्या है स्टूडेंट्स, अगर दो लिक्विड के बॉइलिंग पॉइंट में ज्यादा का डिफरेंस हो, दैट मींस 20 डिग्री सेंटीग्रेड सबसे ज्यादा का डिफरेंस हो, तो उसको सेपरेट करने के लिए हम लोग सिंपल डिस्टिलेशन का यूज करते हैं। अगर बहुत कम का डिफरेंस हो तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का यूज करते हैं। इसमें तो क्लियरली आपसे पूछा कि क्लोरोफॉर्म एनिलीन, और आप देख रहे हैं कि बॉइलिंग पॉइंट में ज्यादा का डिफरेंस है, तो इसके लिए कौन सा मेथड यूज करेंगे स्टूडेंट्स, तो डिस्टिलेशन या सिंपल डिस्टिलेशन। आपके पास क्वेश्चन नंबर 62।
चलो 62 को सॉल्व कर लेते हैं। 62 एक सिंपल सा क्वेश्चन आपके सामने में रखा, the correct order of stability of carbocation. Carbocation का स्टेबिलिटी देखना है, ठीक है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स जो ग्रुप अटैच्ड रहते हैं उनकी प्रायोरिटी कैसे देखते हैं, कैसे देते हैं? तो सबसे पहले मीजोमेरिक को, फिर हाइपर कंजुगेशन को, फिर इंडक्टिव को। अगर एल्काइल ग्रुप जुड़ा हुआ है तो इस बात को हमेशा ध्यान रखना, एक बार जरूर चेक कर लेना स्टेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से। पहले हाइपर कंजुगेशन, अगर हाइपर कंजुगेशन मान लो शो नहीं कर रहा है या दो ग्रुप है उसका बराबर है, तब इंडक्टिव लेना है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो देखते हैं इस क्वेश्चन को। यहां पे प्लस है तो इसका हाइपर कंजुगेबल हाइड्रोजन कितना है, तो देखो पॉजिटिव सिग्मा, यहां पे दो हाइड्रोजन है, पॉजिटिव सिग्मा यहां पे दो हाइड्रोजन है, तो टोटल मिला के फोर अल्फा है, चार हाइपर कंजुगेबल हाइड्रोजन इसमें प्रेजेंट है। बी में देखो तो यहां पे देखो, यहां पे थ्री होगा, थ्री यहां पे होगा और टू यहां पे होगा, मतलब total eight hyper conjugable hydrogen होगा। थर्ड में देखो यहां पे थ्री होगा, यहां पे थ्री होगा, तो सिक्स हाइपर कंजुगेबल हाइड्रोजन होगा। और इसमें देखो तो थ्री और two, five hyper conjugable hydrogen होगा। तो जैसे जैसे number of hyper conjugable hydrogen बढ़ेगा, नो बॉन्ड एनर्जी जो है, no bond resonance energy we can say, वो बढ़ेगी। और जितना ज्यादा स्टूडेंट एनर्जी रिलीज होगा, no bond resonance energy, stability उतना ज्यादा होगा, ठीक है। तो सबसे ज्यादा कौन सा हो गया, देखो एट अल्फा एच वाला मतलब बी, उसके बाद देखो सिक्स अल्फा एच वाला मतलब सी, उसके बाद अगर देखें तो डी क्योंकि फाइव अल्फा एच है, और उसके बाद ए जिसमें कि फोर अल्फा एच है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए ऑप्शन मैच करते हैं, बी सी डी ए किसमें दे रखा है, तो बी सी डी ए, तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट्स, सेकंड ऑप्शन, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए आगे बढ़ेंगे अब और चलिए देखते हैं कि अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसके बाद कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 66। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 66 में क्या कहता है। For the given reactions identify A B and C. A B और सी को आइडेंटिफाई करना है। देखिए आपके पास दिया क्या गया है, प्रोपाइन, तो प्रोपाइन हम लोग बना लेते हैं। तो C H three C triple bond C H, ये हो गया प्रोपाइन। इस प्रोपाइन में क्या देंगे जिससे कि प्रोडक्ट बने 1122 टेट्राब्रोमोप्रोपेन, ठीक है स्टूडेंट्स, 1122 टेट्राब्रोमोप्रोपेन, 1 2 3, ठीक है। तो 1 पे 2 ब्रोमीन और 2 पे 2 ब्रोमीन, तो यही वन है स्टूडेंट्स, 1122 टेट्राब्रोमोप्रोपेन, एच तो हम लोग लगा ही देंगे, ठीक है। <clears throat> अब प्रोपाइन में क्या ऐसा दे जिससे कि ये बने, तो सिंपल सा स्टूडेंट्स देखो, अगर एक पाई तोड़ के बी आर बी आर लगे, फिर दूसरा पाई तोड़ के भी बी आर बी आर लगे, तभी ऐसी पॉसिबिलिटी है।
इसका सीधा सा मतलब हुआ हम लोगों को यहाँ पे क्या यूज़ करना पड़ेगा? Br2 CCl4 use करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ अगर Br2 दे दें तो फिर ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो चलो एक तो मिल गया कि Br2, अब CCl4 नहीं दिया ऑप्शन में सॉल्वेंट, कोई बात नहीं, Br2 का रिएक्शन से ही हो रहा है ना, ठीक है। चलो तो एक तो पता चल गया कि Br2 से होगा। इसके बाद देखो इसमें B दिए तो बना टू टू डाइब्रोमोप्रोपेन। इसका स्ट्रक्चर कैसे लिखोगे? तो एक दो तीन, टू पे दो ब्रोमीन। अब इसमें ऑब्वियस सा बात है स्टूडेंट्स, HBr तुमको देना पड़ेगा। क्यों? HBr दोगे तो पहले पाई ब्रेक होगा, यहाँ H और यहाँ Br लगेगा, ठीक है, तो एक Br लग गया। फिर दूसरी बार HBr दोगे तो मार्कोनिकॉफ क्या कहता है स्टूडेंट, अगर वाइनाइलिक हैलाइड है तो निगेटिव पार्ट फिर से उसी कार्बन पे जाएगा जहाँ पहले से निगेटिव पार्ट अटैच है, हेलोजन अटैच। समझ में आ रहा है बात? जैसे पहली बार तुमने पाई को ब्रेक किया, यहाँ पे H लगाया, यहाँ पे Br लगाया। अब दूसरी बार जब HBr लगाओगे तो निगेटिव पार्ट ऑफ रिएजेंट मतलब Br minus कौन से कार्बन पे जाएगा? जहाँ पहले से हेलोजन अटैच, मतलब इस पे, तो टू टू डाइब्रोमोप्रोपेन बनेगा कि नहीं बनेगा? तो इसका HBr हो जाएगा। और थर्ड जो रिएक्शन दे रखा है स्टूडेंट, ये Hg2 plus और H3O plus, और इस रिएक्शन को क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? इसको कहते हैं Kucherov reaction, hydration of alkyne, ठीक है, हाइड्रेशन ऑफ एल्काइन या कुचरोव रिएक्शन। इसमें कैसे प्रोडक्ट बनाओगे? तो इसका प्रोडक्ट बनाने के लिए समझो बात को, पाई तोड़ेंगे, यहाँ H यहाँ OH, और उसको टॉटोमराइज कर दो। एक सिंपल वे में मैं बताता हूँ, मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग डबल बॉन्ड ओ लगा दो, मतलब एक ट्रिक टाइप का हो गया, ठीक है। तो यहाँ डबल बॉन्ड ओ लगाओ, बाकी H से सेटिस्फाई करा दो, तो CH3CO CH3, ठीक है, तो एसीटोन बन जाएगा। तो यहाँ से प्रोडक्ट क्या बना, CH3CO CH3। चलो अब ऑप्शन को मैच करो, फर्स्ट में Br2 रहना चाहिए, सेकंड HBr रहना चाहिए और थर्ड एसीटोन रहना चाहिए। तो चलो देखो Br2, HBr और CH3CO CH3, मतलब सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। ओके स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बाद अब हम लोग बढ़ेंगे और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा दे रखा है। तो ये देखिए आपके पास अगला क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर 69। 69 में कॉलम मैच करने के लिए दिया है। <clears throat> अब फर्स्ट कॉलम में देखो एक रिएक्शन दे दिया है और सेकंड में एक रिएजेंट दिया हुआ है, तो मैच करने के लिए कह रहा है। चलिए आसान सा है, देखते हैं। बेंजोफिनोन स्ट्रक्चर लिख दोगे तो हो गया। जैसे देखो स्टूडेंट्स, फर्स्ट में ए में क्या दे रखा है, बेंजोफिनोन क्या होगा स्टूडेंट्स, PHCO PH, ये क्या हो गया बेंजोफिनोन। और बेंजोफिनोन से बनाना क्या है, डाइफिनाइल मीथेन, इससे बनाना है हम लोगों को P H C H two P H diphenyl methane. Students clearly आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे सीओ को CH2 में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो सीओ को CH2 में कैसे कन्वर्ट करोगे? एल्डिहाइड या कीटोन का अगर है तो, ये कीटोन का है, तो Clemmensen reduction, Wolff Kishner reduction. तो इसमें भी देखो कि कॉलम टू में क्या दे रखा है, तो देखो Z N H G and conc H C L, Clemmensen reduction. तो अगर इसमें Z N H G plus conc H C L दिया जाए तो सीओ किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? CH2 में। तो ये बन गया। इसका मतलब ए का थर्ड करेक्ट हो जाएगा। ए का कौन सा करेक्ट हो गया? थर्ड। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए बी देखते हैं क्या है। बेंजल्डिहाइड से वन फिनाइल इथेनॉल, तो बेंजल्डिहाइड कैसे लिखोगे? PHCOH। अब इसका रिएक्शन अगर CH3MgBr से करा दो तो स्टूडेंट CH3MgBr क्या प्रोवाइड करेगा? CH3 minus. RMgX को कैसे ब्रेक करते हैं? R माइनस, एक्स माइनस और Mg2 plus. Complete break इस तरह से होता है। तो अगर हमने लिया CH3MgBr तो ये क्या प्रोवाइड किया? CH3 minus. अब ये CH3 minus nucleophile की तरह इस कार्बन पे अटैक किया, इस CO bond को ओपन कर दिया। ठीक है, तो क्या बनेगा यहाँ से देखो, PH, CH, OH और CH3। CH3 ये जुड़ गया, H और PH तो था ही। तो ये बना जो, इसका नाम देखो वन फिनाइल इथेनॉल। एक बार चेक करो, वन फिनाइल इथेनॉल बन रहा है कि नहीं? वन पे फिनाइल और इथेनॉल होना चाहिए। तो नंबरिंग किधर से करोगे? वन, ये टू, तो वन पे फिनाइल और दो कार्बन का है तो इथ एन, और वन पे ऑल है, तो वन फिनाइल इथेनॉल बन रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब बी का जो करेक्ट हो जाएगा मैचिंग वो कौन सा हो जाएगा? फोर। बी का करेक्ट मैचिंग फोर हो गया। चलिए सी का देखते हैं। सी में साइक्लोहेक्सानोन, तो साइक्लोहेक्सानोन ये हो गया, और इसको कन्वर्ट करना है साइक्लोहेक्सानॉल में। साइक्लोहेक्सानॉल कैसे करेंगे स्टूडेंट्स? ये क्लियरली आपको दिख रहा होगा रिडक्शन से बना है, तो रिडक्शन कैसे करोगे? मतलब जरूर ये पाई ब्रेक हुआ, एक एच यहाँ पे लगा, एक एच यहाँ पे लगा, ये जो रिडक्शन हुआ अल्कोहल बना है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं? L I L H four ले सकते हैं, N A B H four ले सकते हैं। अब गिवन क्या है उससे देखो, तो L I A L H four रखा हुआ है, लिखा हुआ है, तो इसका मतलब सी के लिए जो करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा वन। और जो डी में दे रखा है स्टूडेंट उसको भी देख लो, तो फिनाइल बेंजोएट, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? P H C O O P H. तो देखो कैसे नाम लिखते हैं, पहले ये फिनाइल एल्काइल और बेंजोएट, ये बेंजोइक एसिड होता अगर P H C O H होता तो, तो इसलिए फिनाइल बेंजोएट। अब स्टूडेंट्स इसमें अगर हम डाइबल एच दे दें डाइबल एच। तो डाइबल एच क्या करेगा, देखो एक ऑप्शन है ना डाइबल एच, तो डाइबल एच इसको PHCOH एल्डिहाइड पे रिड्यूस करके स्टॉप कर देता है, ठीक है। तो क्या बनेगा यहां से PHCOH, और वही तो कह रहा है कि बेंजल्डिहाइड बनाना है, ठीक है। डाइबल एच जो है इसके अलावे और किसको रिड्यूस करता है एल्डिहाइड में, तो जैसे आपका यहां नाइट्राइल रह सकता है, जैसे यहां आपका कार्बोक्सिलिक एसिड रह सकता है, इन सबको रिड्यूस करके एल्डिहाइड फॉर्म करता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो बेंजल्डिहाइड, इसका मतलब इसके लिए जो करेक्ट मैचिंग होगा वो कौन सा होगा, टू। अब गिवन ऑप्शन से मैच करो, ए का थ्री बी का फोर, देखो कहां पे है, ए का थ्री बी का फोर, सी का वन और डी का टू, मतलब करेक्ट आंसर फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए आगे बढ़ेंगे अब और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए क्या दिया गया है इसमें। ये 69 था, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके पास ये आ गया क्वेश्चन नंबर 75। अब इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 75 क्या कहता है देखिए, the maximum reactivity in SN2, SN2 में रिएक्टिविटी पूछा, कैसे देखेंगे स्टूडेंट्स? तो एक जनरल सा कंसेप्ट, सिंपल सा कंसेप्ट, SN2 की reactivity inversely proportional to steric hindrance at the substrate, होता है कि नहीं होता है? अब अगर <clears throat> ये जो गिवन कंपाउंड्स है इसका तुम स्ट्रक्चर बनाओ तो one bromo two two dimethyl propane, चलो बना देते हैं। तो फर्स्ट का कैसे बनाओगे, प्रोपेन मतलब तीन कार्बन का हो गया, अब वन पे ब्रोमो है, ठीक है, वन पे ब्रोमो दे दिए, फिर है टू टू डाई मिथाइल, तो टू पे दो मिथाइल लगा देते हैं, प्रोपेन। सेकेंड देखो, ये फर्स्ट था, सेकेंड में वन ब्रोमो ब्यूटेन, तो one two three four, one पे ब्रोमो ब्यूटेन, ठीक है, सेकेंड ये हो गया। थर्ड देखो one bromo three methyl butane, तो वन टू थ्री फोर, तो वन पे ब्रोमो और वन टू थ्री, थ्री पे मिथाइल, तो ये क्या हो गया students, one bromo three methyl butane. और चौथा जो है उसमें देखो one bromo two methyl butane, तो वन टू थ्री फोर, तो वन पे ब्रोमो और टू पे मिथाइल। स्टूडेंट्स इतना कुछ देखने का इसमें जरूरत ही नहीं है, सीधा सीधा तुमको दिख रहा होगा कि सेकेंड में स्टेरिक हिंड्रेंस सबस्ट्रेट पे सबसे कम है, और अगर स्टेरिक हिंड्रेंस सबसे कम है तो SN2 की रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगी। इस कारण से इसका जो करेक्ट होगा वो कौन सा वाला, सेकेंड ऑप्शन वन ब्रोमोब्यूटेन, इसकी रिएक्टिविटी इसमें सबसे ज्यादा होगी। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसके बाद कौन सा है देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है क्वेश्चन नंबर 78। चलिए देखते हैं 78 में क्या कह रहा है। <clears throat> इथाइल बेंजल्डिहाइड, 2 इथाइल बेंजल्डिहाइड दिया है स्टूडेंट्स। तो देखो क्या होगा, बेंजल्डिहाइड कैसे बनाओगे, तो CHO और 2 पे क्या लगाना है, इथाइल, तो CH2 CH3 लगा दिए, तो ये हो गया 2 इथाइल बेंजल्डिहाइड। इसका रिएक्शन कहता है KMnO4 KOH और हीट, KMnO4 KOH heat. Students strong oxidising agent हुआ कि नहीं हुआ? तो ये CHO तो ऑक्सीडाइज होगा ही, ये CHO तो ऑक्सीडाइज होना ही होना है इससे COH में, मतलब ये CHO वाला पार्ट तो आपका COOH में कन्वर्ट होगा ही। साथ ही साथ ये जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है KMnO4 KOH, ये क्या करेगा, जो एल्काइल साइड चेन है इसको कंप्लीटली ऑक्सीडाइज कर देगा COH में, मतलब यहां भी क्या आ जाएगा, COOH। एक्चुअल में स्टूडेंट्स होना क्या चाहिए, बेसिक मीडियम है KOH है, समझो ध्यान से। तो कहीं भी कार्बोक्सिलिक एसिड अगर प्रोडक्ट बने, कहीं भी प्रोडक्ट अगर कार्बोक्सिलिक एसिड बने और ऑप्शन में कार्बोक्सिलिक एसिड भी है और दूसरा ऑप्शन RCO माइनस भी है और मीडियम बेसिक है, फिर से सुनो, कार्बोक्सिलिक एसिड प्रोडक्ट तुम्हारा आ रहा है, आंसर आ रहा है, मीडियम बेसिक दे रखा है, तो तुमको आंसर क्या लिखना है, टिक करना है, RCOH या RCO माइनस, तो स्टूडेंट्स RCO माइनस। लेकिन मान लो वो ऑप्शन में ही नहीं है, हाँ तो ठीक है H प्लस लिया होगा, RCOH बनाया होगा, ठीक है। तो यहां पे वही कुछ सिचुएशन है, बना ये। एक्चुअल में हम लोगों को लिखना क्या चाहिए, मैं यहां COH COH लिखा हूं, लिखना क्या चाहिए, CO minus CO minus, because basic medium है, अलग से H प्लस नहीं लिखा हुआ है। बट एक भी ऑप्शन वैसा अगर नहीं दिया हो तो ऐसा नहीं बोलेंगे कि गलत है, वो H प्लस लेकर के COH में कन्वर्ट हो गया होगा। तो देखिए कहां पे दिया है COH और COH ऑर्थो पे, तो फर्स्ट ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स फर्स्ट ऑप्शन 78 का। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन तो आपको इसी पेज में दिख ही रहा है, थोड़ा ऊपर मैं कर देता हूं इसको, और ये देखो क्वेश्चन नंबर आ गया 89। चलो 89 क्वेश्चन में क्या दे रखा है देखो, 1% एल्कलाइन KMnO4। स्टूडेंट्स हम लोग जानते हैं Baeyer's reagent, 1% cold dilute alkaline KMnO4, इसको क्या कहते हैं, बेयर्स रिएजेंट। ठीक है, तो एल्कीन का रिएक्शन अगर बेयर्स रिएजेंट से कराओगे तो कैसे प्रोडक्ट बनेगा, पाई ब्रेक होगा, दोनों कार्बन पे OH OH अटैच होगा। और इंटरेस्टिंगली ये जो दोनों OH होगा स्टूडेंट्स, ये सिन पोजीशन पे जुड़ते हैं, मतलब सेम साइड से जुड़ेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसमें वही दिया है वन परसेंट एल्कलाइन केएमएनओ ये एक टेस्ट ऑफ अनसेचुरेशन भी होता है, आपको पता है। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा और पाई बॉन्ड ब्रेक होकर के इस दोनों कार्बन पे एक एक OH जुड़ जाएगा सेम साइड से, ठीक है। तो चलिए देखिए कहाँ पे ऐसा बनाया गया है। तो ये सेकंड ऑप्शन को देखो, पाई को तोड़ दिया है और दोनों कार्बन पे एक एक OH अटैच कर दिया है। That's why correct answer will be second option, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर 92, इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं। देखो 92 में क्या कह रहा है क्वेश्चन में, the increasing order of melting point, तीन कंपाउंड आपको दे रखा है और मेल्टिंग पॉइंट पूछ रहा है। हेलो एल्केन्स एंड हेलो एरिन्स में एनसीईआरटी में क्लियरली इसका वैल्यू भी दिया हुआ है, ऑर्डर दिया हुआ है। अब समझिए, ये <clears throat> मेटा है, मेटा डाइक्लोरोबेंजीन, ये ऑर्थो डाइक्लोरोबेंजीन है और ये पैरा डाइक्लोरोबेंजीन है। स्टूडेंट्स इन तीनों में अगर देखें ना तो मेल्टिंग पॉइंट का जो ऑर्डर होता है वो होता है पी ओ एम, मतलब पैरा ऑर्थो मेटा, और जो इसमें बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर होता है वो होता है ओ पी एम, मतलब ऑर्थो पैरा और मेटा। ठीक है स्टूडेंट्स, आपसे क्या पूछा गया, मेल्टिंग पॉइंट का order, increasing order of melting point. तो मेल्टिंग पॉइंट ऑर्डर क्या हो जाएगा, पहले ये देखो पैरा ऑर्थो और मेटा, पहले तो ऑप्शन मिला लो। तो पैरा मतलब सबसे ज्यादा कौन सा हो गया सी, उसके बाद कौन सा हो जाएगा ऑर्थो, ऑर्थो कौन सा स्टूडेंट्स बी, और उसके बाद मेटा, मेटा कौन सा स्टूडेंट्स ए। तो आंसर हो जाएगा सी बी ए, सबसे ज्यादा सी, उसके बाद बी, उसके बाद ए, मतलब सेकेंड ऑप्शन। अब इसका लॉजिक क्या है कि सबसे ज्यादा पैरा का क्यों होता है स्टूडेंट्स, पैरा जो डाइक्लोरोबेंजीन है ना उसका स्ट्रक्चर सिमेट्रिकल होता है। अब जैसे ये सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है तो ऐसा ही दूसरा सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल अगर देंगे तो पैकिंग ज्यादा होगा, पैकिंग ज्यादा होगा तो पैकिंग इफिशियंसी ज्यादा होगी, मतलब पैकिंग इफिशियंसी ज्यादा है, मोर इफिशियंटली अगर पैक्ड हुआ तो फिर उसके इंटरेक्शन को तोड़ने के लिए ज्यादा एनर्जी खर्च होगा, तो मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा कि नहीं होगा। तो पैरा का इन दोनों से ज्यादा क्यों हुआ, क्योंकि पैरा मोर सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है, वो तो दिखता भी है पैरा में आपको, ठीक है ना, एक सीएल ऊपर लगा एक नीचे लगा, मोर सिमेट्रिकल है। ज्यादा सिमेट्रिकल होने से क्या होगा, ठीक है, ज्यादा सिमेट्रिकल होने से क्या होगा कि उसका पैकिंग ज्यादा इफिशियंट होगा, और मोर इफिशियंट पैकिंग होने के कारण ही मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है। जैसे कि हम लोग सिस और ट्रांस आइसोमर जब बनाते हैं तो मेल्टिंग पॉइंट किसका ज्यादा होता है स्टूडेंट्स, ट्रांस का ज्यादा होता है, इन जनरल बात किया जाए तो। तो in general melting point trans का क्यों ज्यादा होता है, क्योंकि ट्रांस स्ट्रक्चर मोर सिमेट्रिकल होता है, सिमेट्रिकल होने से पैकिंग इफिशियंसी ज्यादा होगी, और मोर इफिशियंटली अगर पैक्ड होगा तो ऑब्वियस सा बात है उसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आंसर कौन सा हो गया सीबीए, आपका सेकंड ऑप्शन। ठीक है, ये था क्वेश्चन नंबर 92, और आप कोशिश करेंगे इस ऑर्डर को याद भी रखने का।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद कौन सा है। 92 के बाद तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों के पास क्वेश्चन नंबर 95। देखिए 95 में क्या कहता है, the given sequential reaction identify product Z. Z product क्या है उसको आइडेंटिफाई करना है। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है। तो CH3 CH2 OH, इसमें दिया रेड फॉस्फोरस प्लस I2। तो रेड फॉस्फोरस प्लस I2 दिया तो OH हट के क्या लगेगा स्टूडेंट्स, आयोडीन, SN2 mechanism. तो यहां से बन गया CH3 CH2 I। अब क्या दिया, इसके बाद दिया इसमें KCN। तो KCN अगर देंगे तो CN minus, CN minus इस कार्बन पे अटैक किया, आयोडीन को भगा दिया, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन SN2। अगेन क्या बना, CH3 CH2 CN। और इसके बाद 2H2O H plus है, 2H2O और H plus. स्टूडेंट्स अगर एक ही मॉलिक्यूल H2O का रहता तो इसका पार्शियल हाइड्रोलिसिस होता, पार्शियल हाइड्रोलिसिस होने से एमाइड का फॉर्मेशन होता, CONH2 बनता। लेकिन 2H2O दिया मतलब कंप्लीट हाइड्रोलिसिस होगा, और कंप्लीट हाइड्रोलिसिस होगा तो कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। तो क्या बनेगा प्रोडक्ट स्टूडेंट्स, CH3 CH2 COOH। ठीक है, क्या लिख दे प्रोडक्ट, CH3 CH2 COOH। तो 1 2 3 मतलब प्रोपानोइक एसिड, प्रोपानोइक एसिड। और प्रोपेनोइक एसिड कौन से ऑप्शन में दे रखा है, तो सेकंड में। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 98, इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं और देखिए ये आ गया क्वेश्चन नंबर 98। 98 में देखिए अगेन एक सीक्वेंशियल रिएक्शन दिया हुआ है और इसमें क्या दिया है, फिनॉल। अब स्टूडेंट्स फिनॉल में अगर जिंक डस्ट दोगे तो बड़ा कॉमन सा रिएक्शन है, ये OH हटेगा H आएगा, रिडक्शन होता है इसका, और रिडक्शन होकर के ये बेंजीन बनाता है। ठीक है, इसके बाद दिया Cl2 एक्सेस और एनहाइड्रस AlCl3, Cl2 एक्सेस में दिया और एनहाइड्रस AlCl3 दिया, तो Cl2 AlCl3 Cl plus electrophile बनेगा कि नहीं? यहां से इलेक्ट्रोफाइल जो होगा हम लोगों का वो क्या होगा, Cl प्लस। अब क्योंकि एक्सेस में दिया है तो सभी पोजीशन पे जाके लगेगा कि नहीं लगेगा, मतलब इसमें नहीं, जो बेंजीन बना है हम लोगों का, तो इससे जो प्रोडक्ट बनेगा, इसका प्रोडक्ट मैं यहां पे लिखता हूं, इसके सभी पोजीशन पे Cl जाके अटैच हो जाएगा।
ठीक है, और इसका नाम क्या होता है स्टूडेंट्स? हेक्साक्लोरोबेंजीन। तो देखो हेक्साक्लोरोबेंजीन किसमें दिया हुआ है, तो सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये था ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सारा क्वेश्चन स्टूडेंट्स। आई होप आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा स्टूडेंट्स। Thank you students.